न्यूस 24 मद्यप्रदेश 36 गड़ पर आज मौझूद हैं कॉंग्रेस के कद्दावर नेता मद्यप्रदेश के पूर सीम दिग्विडेस सिंग जी सबसे पहले तो आपके स्वास्त की हम हलचाल जानना चाहेंगे दरशक भी हमारे जानना चाहते हैं कैसे हैं आप इश्वर की कृपा से ठीक हूँ गोविड हुआ था लेकिन माइल्ड मॉडरेट था तो हूम आइसोलेशन में ही मैंने अपना इलाज करवाया और मुझे इस बात की प्रसंदता है कि मुझे अस्पताल में नहीं जाना पड़ा सर आप अस्पताल नहीं गए आपके लाखों करोड़ों चाहने वालों की दुआओं का असर है लेकिन बहुत से लोग ऐसे थे इस दौरान जो अस्पताल भी गए पैसे भी गए और जादाताल लोगों की जान भी चली गई तो आपको क्या लगता है सिस्टम क्या फेल हुआ है इस पूरे महामारी में या महामारी इतनी बड़ी थी कि कोई कुछ नहीं कर सकता है केन सरकार को जो एक जो कदम उठाने चाहिए थे उधारन के लिए शुरू से बास सामने आ रही थी कि ऑक्सिजन ही के माध्यम से ही इसका ट्रीट्मेंट हो सकता है और एमडिसेविर इंजेक्शन इसके लिए आवशक्ता पढ़ सकती है लेकिन केन सरकार ने आक्सिजन की विवस्था नहीं की जो उन्हें करना चाहिए थी मैंने 16 सितंबर 2020 में ये बात राजस्वा में उठाई थी ICMR ने भी में 2020 के बाद से कुछ प्रोटोकॉल उन्होंने इशू नहीं किया आज भी विवाद इस बात का चल रहा है कि हाईड्रो क्लोरोकीन देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए ये भी एक अजीब सी बात है कि जब ऑक्सिजन की आवशक्ता हमको मालूम है कि होने वाली है उसके बाद भी मेडिकल ऑक्सिजन का निर्यात चालू रखा गया है जो तैयारी हमें करना चाहिए था दुरुभाग है हमारा कि हम लोग सको नहीं कर पाए जब हमको मालूम है कि वैक्सिन हमको लगानी है लगानी है तो इसका क्या उचित था कि हम लोग दूसरों को बाढ़ते रहे अमेरिका जैसे देश ने किसी को नहीं दी वैक्सीन जब तक कि उनके लोगों को वैक्सीन नहीं लग दी लेकिन हमारी प्रधान मंत्री जी को अपने विश्व में अपना नाम स्थापित करने का उनका एक अलग भूक रहती है उसमें व्यस्त रहे जिसकी वज़े से पूरे व पिटिशन लगती है आपकी तरफ से और उसके बाद बीजे पी एक बार फिर से आप पर हमला वर हो जाती है कि जब भी राम मंदर से के या उसके चंदे से जुड़ी कोई चीज आती है तो दिग्विजे सिंग की ऐसी भूमिका होती है जैसे वो इसके खिलाफ है मेरी आपत कमुनल हार्मनी के लिए कमुनल डिस्टर्बंसे से निपटने के लिए उसका पालन राजसरकार ने नहीं किया आप उशाद मालूम नहीं है कि मैंने खुद ने राम मंदिर के अंदर चंदा दिया है लेकिन राम मंदिर के चंदे के लिए क्या जरूरी है कि तलवारें लेके जाए लाठी लेकर जाए भड़काने वाले नारे लगाएं दूसरे धर्बों के धर्म स्थलों पर तोड़ फोड़ करें क्या ये चंदा उगाने के तरीका यही है क्या आपत तीस बात की है चंदा से सर एक और चीज़, PM COVID relief fund को लेकर के जो बहुत बड़ी एक amount है, उसको लेकर कहा जा रहा है कि उसमें transparency बिल्कुल नहीं है, आप मांग करते हैं कि उसे भी नॉर्मल तरीके के लोगों को पहली बात तो यह है कि जब PM relief fund पहले से ही है, तो अलग से PM care fund बनाने के आवश transparency होना चाहिए, उसमें किसी बात को छुपानी के आवश्यक्ता क्या है, बहुत बड़े पैमाने पर ventilators खरीदे गए, सब standard ventilators खरीदे गए, बिना tender बुलाए, खरीदे गए, जिनका कोई ventilator बनाने का कोई अनुभव नहीं है, उन लोगों को order दिये गए, यह बहुत बड़ा गोटाला है, स्कैम है, अब उसके बारे में कोई जानकारी हमको नहीं मिली, आर्टियाई लोगों ने लगाए, उन्होंने मना कर दिया गया, मोदी जी मून रूप से आर्टियाई कानून के खिलाफ है, जी, और हमेशा आप याद रखिए, कि भारती जनता पार्टी और हर चीज गुप तुरूप से काम करते हैं, ट्रांसपरिंसी इनके काम में कभी देखने को आपको नहीं मिलेगी, तो इसमें भी नहीं है ट्रांसपरिंसी हमने शुरू से ही इस बात को कहा है कि कश्मीर समस्या के बारे में सबसे अच्छा बयान यदि किसी ने दिया है तो अटलबिहारी बाचबाई जी ने कहा है, जब उनसे पूछा गया कि कश्मीर के मामले में आपको क्या कहना है, तो उन्होंने तीन बाते कहीं, उन्होंने कहा जमूरियत यह मत जानी डिमोक्रेटिक तरीके से, इंसानियत वा कश्मीरियत, इ इस तीन तीन पहलों के अंदर ही हल ढूंडा जाना चाहिए, अब जिस तरह से नोने फैसला लिया, वहां जमूरियत थी नहीं, सारी विधान सभा भंगुच, मतलब सस्पेंशन में थी, इंसानियत का कहीं तकाज़ा था ही नहीं, नहीं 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 नजर आई, और कश्मीरियत के मूल रूप पर प्रहार था, और वो सारे लोग, कश्मीर घाटी के वो सारे लोग, जिन्होंने की भारत रहने के लिए कश्मीर के लिए लड़ाई लड़ी, जिन्होंने भारती सम्विधान को स्विकार किया, चुनाव लड़े, लोकसभा में, विधान सभा में आए, नगरपाली कावमें, पंचाट में चुनाव लड़े, उनको सबको अपने जेल में बंद कर दिया, तो वहाँ जम्मुरियत बची का, इनका कहनाता वहाँ से आतंगवाद समाथ हो जाएगा, रोज हम लोग यह सुनते हैं, जितने इंसिदेंट्स हुए हैं उतने इतिहास में कभी नहीं हुए जब अब हुए हैं, इसलिए पूरे तरीके से इनकी कश्मीर नीती असफल रही ह इनकी को लिए करके कवायद हो रही है वहाँ पर अगर वो होता है तो आप इसे कैसे देखते हैं, क्या यह ठीक है क्योंकि पूपूलेशन के रेशो के हिसाफ से प्रतिनिद्दित करने का मौका जम्मु के लोगों को भी मिलना चाहिए, या आपको लगता है इसके पीछे सि कोविड में भी नहोंने हिंदू मुसल्मान कर दिया था, इसलिए ये बिलकुल गलत तरीका है कश्मीर समस्या को हिंदू और मुसल्मानों में बांट कर आप कश्मीर समस्या का हल नहीं निकाल सकते हैं किसान अंदूलन को लेकर सर बहुत लंबा एक वक्त चल आए, किसान अंदूलन चल आए, कॉंग्रिस उसका समर्थन भी कर रही है, लेकिन अवी तक हल नहीं निकला है, हम देखते हैं कि आज भी लोग बैठे हुए हैं, किसान परेशान हैं, और वो हर मुमकिन कोशिश कर र तीनों कानून क्यों लाए गए, ताकि बड़े बड़े इंटरनेशनल, मल्टिनेशनल कॉर्पोरेट्स को हमारा जो प्राइमरी एग्रिकल्चर मार्केट है, उसमें प्रवेश मिल जाए, और उसमें वे ज़्यादा से ज़्यादा प्रक्योर कर सकें, सस्ता से सस्ता प्रक् और उस पे मुनाफ़ा कमा सकें, और ये पूरा प्रयास इनका यही है कि बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स और मल्टिनेशनल को किसानों से सस्ता माल खरिदवाएं और पैसा कमवाएं, इसलिए इसका विरोध होना सही था, और MSP का प्रोविजिन आवश्यक था, यही कानून यदि पार्लिमेंट की स्टैंडिंग कमिटी को सौप दिया होता है, या स्लेट कमिटी को सौप दिया होता है, तो यह विवाद ही नहीं होता, जो किसान विरोध कर रहे हैं, उनको बुला कि हम बाचित करा देते हैं, और यही नहीं साथ में, जो हमारा लेबर ल तो इस तरह से उन्होंने किसान और मज़दूर को दोनों को इन और्डिन्स में समाप कर दिया सैकारी अंदोलन को समाप कर दिया क्योंकि राहुल गांधी जी ने ठीक कहा था कि मोदी जी के सरकार सूट बुट की सरकार है तो पूरे तरीके से ये किसान गरीब मजदूर विरोधी सरकार के ये फैसले हैं जिनका इसमें बुरोध हुआ है सर महंगाई को लेकर के बहुत जादा अभी इस देश में वावाल मचा हुआ है केंद्री एक रिशी मंतरी नरेन सिंग तो मर मध्यप्रदेश से ही बलॉंग करते हैं उन्होंने बयान दिया कि सरसों के तेल के दाम इसलिए बढ़ गया क्योंकि अमने तेल में मिलावट जो है उसे रोख दिया मुझे दया आती है नरेन सिंग तो मर जी पर हमारे अच्छे मित्र हैं अच्छे भले व्यक्ति हैं और अच्छे राजनेता हैं लेकिन मिलावट रोकने का कहीं प्रमान तो होना चाहिए न कितने केसे इन्होंने मिलावट के अदालत में पेश किये ज़रही तो बताने केवल इस प्रकार से बयान देकर अपना अपनी कुर्सी बचाने के लिए वे नरेन मोदी जी के बचाव में खड़े हो जाते हैं मुझे उनसे ये उम्मीद नहीं थी इसके लबाव मद्परदेश की बात कर लेते हैं मद्परदेश में बयानों के बहुत दोर चले और अभी एक खाली में बयान हमने रौकेश जी का देखा था रौकेश सिंग जी का जिसमें वह बहुत आपतीना टिपणी अली भावा चालीश चुर जैसे टिपणियां करते ह लोगे नजर आते हैं तो क्या ये इस तर जो है अब इस लेवल पर पहुंच गया है कि एक साथ संविधान की रक्षा करने वाली की करने की शपत खाने वाले लोग एक दूसरे को इस तरह की उलहाना इस तरह की वो दिन उपमाए दें हमेशा से हम लोगों का ये प्रयास होना चाहिए प्रजात तंत्र में भाषा का उप्योग सहमित होना चाहिए और उसमें किसी प्रकार के ऐसा बयान नहीं देना चाहिए जिससे कहीं कटुता फैले मुझे नहीं मालूम राकेर सिंग जी ने किस संदर में ये बात कही है लेकिन उसने इस सब चीजों से बचना चाहिए जबलपुर का सथ जो नकली रेमडेसिवर को लेकर आपने बयान दिया था उस पर वो बात सही है मोखा के उनकी पार्टर्शिप है उनकी दोस्ती है और रामडेसिवर रेमडेसिवर इंजेक्शन्स का उन्होंने व्यापार किया गुजराच से नकली रेमडेसिवर इंजेक्शन आए और इनके माध्यम से माटे गए ये स्वेम मद्यपिदेश पुलिस ने कहा है और शिवरासिनियों नर्फिशाज की इनको संग्या दी है अब नर्फिशाज व्यक्ति यदि आप देखेंगे तो कलेक्टर, SP, MP, मिनिस्टर सब के साथ वो भोजन कर रहा है पार्टी शामिल हो रहा है और NSA में भेज़े जाते हैं, ये तीम मेहने के लिए भेज़े जाते हैं आज तक उनका फोन रिकवर नहीं हो रहा है मुबाइल फोन रिकवर नहीं हुआ मोखा जी का कैसे हो? पता पड़ेगा पूरा का पूरा मोखा को बचाने का पूरा प्रयास है तो आपको लगता है इसके पीछे शासन्ज से जुड़े लोग जम्यता है। हैं हर बार राकेश सिंग जी के साथ मोखा नजर आते हैं जिला कलेक्टर और जिला एस्पी दोनों के साथ उनकी फोटोज हैं प्रशासन के एक प्रमुक रूप से जितने बुकिया हैं उनके सब इनके साथ संब्द रहे हैं। प्रशलत लिखी होती है यह आरोप था और दो एक दो घंटे बाद उस सूची को ड्रीट कर दिया जाता है जाती के कॉलम को हटा दिया जाता है। क्या इससे समझते हैं लोगों को क्या मैसर जाएगा इससे। बीटी शर्माजी का उतना अनुभव नहीं है जितना होना चाहिए। पहली बार वे 35 तरके डे तरक में आए हैं तो उनके पास जो टीम है उससे शायद गलती हुई हो। लेकिन जो जाती का कॉलम है इसको लेकर के पहले भी आरोप लगते रहें कि क्या सियासत में इस तरह से होना चाहिए एक संगठन के अंदर ही जाती के आदार पर चीज़ है। इससे बचना चाहिए। इसके अलावा एक ये भी ख़बर थी बीच में कि शिवराज सिंग चौहान को लेकर के उनकी एक जो एंटी लॉबी है वो सक्रिय हो गई है अचानक से और बैटकों के दौर चले और जब वो बैटकों के दौर होते थे तो बंद कमरों में चुप चुपा कर के हुए। हलाकि बाद में फिर सब को आकर कि ये कहना पड़ा कि शिवराज जी हमारे सीम थे हैं और रहेंगे। तो बिना आपके धुआ उठ रहा है क्या सर रहा है। आज मुझे मुझे मालूम पड़ा है कल कैबिनेट मीटिंग हुई थी और उस कैबिनेट मीटिंग में मुझे नहीं मालूम लेकिन जो अफ़वार में छपा है नरुतम मिश्राजी ने आपत्ति की एन्वी डिये की कुछ प्रोजेक्स के मामले में कि हमारे मंजूर शुदा प्रोजेक्स के लिए हमारे पास पैसा नहीं है तो और ये मंजूरी क्यों दी जा रही है बात वाजिब है और उन्होंने कहा कि मेरा डिसेंटिंग नोट लिखिये और ये कहकर वो कैबिनेट की मीटिंग छोड़के चले गए कोई भी मंत्री अगर फैसले से सहमत नहीं है तो उसके सामने किवल एक मात्र विकल्प है दो विकल्प है या तो वो उस सहमत को हटा कर सहमत हो जाए या फिर अपने पच से इस्तिफा दे दे और मुक्य मंत्री जी को भी इस बात पर ध्यान देने का चाहिए कि के गैबिनेट के नोट में और के फैसले में कहीं डिसेंटिंग नोट नहीं लगा है आज तक और यदि मंत्री जी उससे सहमत नहीं है तो फिर उनको मंत्री मंडल में रहने का अधिकार नहीं है सर अब कॉंग्रेस की इंटर्नल पॉलिटिक्स की बात कर लेते हैं जिसे लेकर भी बहुत बाते हैं आजय सिंग जी ने खुलकर कमलनाज जी को लेकर कहा कि विंदे के कारण हम चुनाव नहीं हा रहे हैं और विंदे पर इसका दोशारूपन ठीक नहीं है तो इस तरह की बयान बाजियां चल रही है तो कॉंग्रेस में क्या सब कुछ ठीक है और इस तरह के बयान सारजनिक मंचों पर क्यों दिये जा रहे हैं हर राजनेटिक दल का अपना एक अनुशासन होता है और उसको अनुशासन का पालन करते रहना चाहिए किसी भी व्यक्ति को सारजनिक बयान देने के पहले दस बार सोचना चाहिए कि वो अनुशासन की जो सीमाएं है उसके बाहर तो नहीं जा रहा है और उसी के तहत हमें अपना जो भी वक्त विक हैं उसी दारे में देना चाहिए मुझे नहीं मालूम कि कमल नाझ ji ने किस संधर में बात कही और किस संदर में अजय सिंग राहूल ने बात की लेकिन इतना मैं जानता हूँ कि अरजुन सिंग जी के परिवार का और कमलना जी के परिवार का बहुत ही पुराना संभन रहा है और यदि मैं कहूं कि अर्जुन सिंग जी ही कमलान जी को मद्रप्रदेश में लेके आए चिंदवडा सेमकर को चुछनाव लड़वाया तो उनके बड़े प्रकार संभन्द रहे हैं मैंने पता लगा रहे हैं कोशिश की तो दोनों तरफ से इसी कोई बात मुझे नजर नहीं आए कि कहीं किसी प्रकार का विबाद है मद्रप्रदेश में कॉंग्रेस के नेतरत को लेकर के भी बहुत सारी चर्चाएं अटकलें हैं सर कहा जाता है कि तीन बड़े नेता थे सिंधिया जी तो चले गए पार्टी छोड़ कर कमलनाज जी को हाली में मुका मिला लेकिन वो सत्ता सम्हाल नहीं पाए अब सववेक तोर पर जनता की उमीद या आपके समर्थकों की उमीद ये होती ही कि एक बार फिर से आप सक्रिये मद्रप्रदेश में हो करके वहां कॉंग्रेस की आपकी लीडर्शिप में चुड़ाव लड़े और आप एज़ा सीम वहां पर प्रोजेक्ट हो नहीं यह दे किरिफाइड मद्रप्रदेश जिसमें 36 गड़ था वहां से शुरुवाद हो कर और 2001-2002 तक और फिर उसके बाद 36 गड़ अर्परांत अलग हुआ मुझे 36 गड़ और मद्रप्रदेश के लोगों का बेहद प्यार मिला आशिरवाद मिला और उसके आधार पर हम लोगों ने वहां काम किया मैंने काफी अपना जीवन का हिस्सा मद्रप्रदेश की सियासत में बिताया है अब नए लोगों को लाने की आवशक्ता है इसलिए मैं सपोर्टिंग रोल ही कर सकता हूँ लीड रोल आज के समय में संभब नहीं है तो क्या दिगविजे सिंग अब सिर्प किंग मेकर बन कर रहेंगे ना मैं किंग मेकर पहले था आज हूँ ना कभी रहूँगा क्योंकि किंग मेकर की जितनी दुरगती होती है इतिहास में आप देख लिजे उतनी और किसी व्यक्ति की नहीं होती है तो क्या क्मलनाच जी फिर हम माने कि उनकी लिजेरशिप में ही अगला willingness होगा अब ये सब तो हमारी कॉंग्रेस पार्टि तैकरती है है कहारा है कि बीजेपी बार बार आरूप λगाती कि कॉंग्रेस पार्टि देश अभूंड को देश की दिशा क्या तैय करेगी अपना अध्याख्ष पूर्ण कालिक एक टैनिक कर पा रही है। ने युवाओं को आगे आना ही चाहिए और आएंगे ही अब ये सब चीज़ा टाइमिंग का सवाल है कैसे क्या होना है आने वाले दिनों के लिए कॉंग्रेस किस तरह से तैयारी करेगी क्योंकि कोविट का पुरा काल गुजरा है और एक सज़क विपक्ष के नाते बहुत जिम्मेदारी कॉंग्रेस की भी है मधिप्रदेश की बात करें या देश की बात करें तो जनता के हक के लिए किस तरह से लड़ाई लड़ी जाएगी मैंने जीवन भर राजनीती की है विचारधारा की और इस देश में महात्मा गांधी पंडले जवाल नाल नहरू और कॉंग्रेस पार्टी की जो विचारधारा है उसी के रास्ते पर चलके इस देश को आगे बढ़ाया जा सकता है यहां तक की अटल जी की सरकार भी बहुत कुछ कॉंग्रेस गांधी नहरू की रास्ते पर ही चलकर उन्होंने 6 साल के प्रधान मत्री काल बिताया पहली बार भारती जनता पार्टी का जो कोर है जो आरेसेस का कोर विचारधारा है उसको लागू करना शुरू किया नरेन मोधी जी ने और आप देख रहे हैं इन 7 साल के अंदर क्या दुर्गती हुई है देश की यहां की अर्थवस्ता की वो आपके सामने है गरीब गरीब होता जा रहा है, अमीर अमीर होता जा रहा है, इस देड़ साल के अंदर, कोविट काल में, वोही लोग पनपे हैं, जो अरब खरब पती थे, मजदूर भूकों मर रहा है, गरीब भूकों मर रहा है, इसलिए ये आप समझ लीजिए, कि इस देश में लेफ्ट ऑफ सेंटर या सेंटर, विचार धारा ही आगे देश को ले जा सकती है, एक्स्ट्रीम राइट विंग और एक्स्ट्रीम लेफ्ट विंग, दोनों इस देश को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं। लेकर जिस तरह से मध्य प्रदेश में चीज़ें चल रही है, वो हर बार कहते हैं, व्यवस्ता दिग्विजे सिंग जी ने लागू की है, और हम तो इसे चला रहा है, और हमने बहुत बहुत बेतर वितन मान दिया है, जबकि अभी हम देख रहे हैं कि जूनियर डॉक्टर क हमने हमने इस बात का प्रयास किया था कि सत्ता का विकेंद्री करण किया जाए और इसलिए शिक्षक करमी और साथ में जन स्वास्त रक्षकों को हमने इंसेंटिव बेस्ट प्रोग्राम्स के तुवत काम करवाया था, गौज सिवक अपाइंट किये थे, ताकि हम इनको स्किल दें और वे जनता की बीच में जाकर सेवा करें, शिक्षक करमीयों की नियुक्ति के अधिकार हमने लोकल बॉडिस को दे दिये थे, और उससे यह हो गया था कि कम से कम यह शिक्षक पढ़ाने तो जाते थे, वो डिसेंट्रलाइस फंक्षनिंग को इन्होंने बिगार दिया, सेंट्रलाइस कर लिया, अब मालवा और बुंदेल और इस निमार शेतर के शिक्षक को अगर सिंग्रॉली पोस्ट किया जाएगा, तो कैसे काम चलेगा, सिंग्रॉली के लोग कहा जाएगे, तो इसलिए जिलास तर पर, ब्लॉक्स तर पर ही हमने निक्तियां दी थी, जिससे गाओं के लड़कों को मौकरी बगरने का से अफसर मिला था, उनकी हमने टीचर्स ट्रेनिंग के माद्धियम से उनको तैयार किया, और अब आप देखेंगे जितने शिक्षक कर्मी या, या हमारे गुरू जी हमने निक्ति किये थे, मैंने क्या निक्ति किये थे, जात रहते थे, पढ़ाई कि बाद छोड दीजे, तो ये दिसेंटरलाइज फ़ँंशनिंग वशेशेश सेंटरलाइज फ़ँंटरी खरो virus का आंतर है, अब बीजेपी में भी अगर अभी वीजेपी है तो क्या वापन चेहरा बदलना चाहिए या यह उनका इंटर्नल मेटर है और इससे फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि यह कहा जाता है कि एक सिस्टम में जब एक लीडर बहुत लंबे समय तक रहता है तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वे संगतियां जुड़ जाती हैं उसके साथ हम तो चाहते हैं शिवरासिंग चोहान बने रहें ताकि 2023 में उनका जो चिठा है काला चिठा उसमें चार्शीट हमारी बढ़ती चली जा रही है नया आदमी आएगा तो उसके लिए हमको दिक्कत होगी थोड़ी से इसल प्रशासन के पुलिस के पास पहले से है किस अंदर में कमलना जी ने यह बात कहीं मैं नहीं जानता लेकिन पेंडराइव तो पुलिस के पास पहले से है ठीक शुक्रिया ऐसा न्यूस 24 मद्प्रदेश चत्रीजर से बाचित करने के लिए बहुत-बहुत शुपकामना है झाल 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 झाल